मेरा दागिस्तान लेखक रसूल हम्जा तो इंसान अवार पाशाच इंसान ते अजादी ले एक ही शबदी वर्तों की ते जन्दी है उजदेन इंसान उजदेनली अजादी इसलिए जदो इंसान दा जिकर कीता जान दाय तैदा इं मतलब भी हुंद है कि ओ अजाद है इक कबर दे पत्थर उते उक्रे शबद बुद्धी मान होंदा उने कदे न ना कमाया वीर सूर्मा बांका उता कदे नहीं अखवाया पर सामने ओदे सारे अपना सीज चुकाओ क्यों जो सई मैने आंदर इंसाल पला बन चाया खंजर उते उक्रे शबद मिले बन मित्तर जांबन वेरी जीवन विच कदे जेक किते कोई है इंसानों सदा याद रखी खंजर वालिया अपने मन एही बहुत समा गैर हाजर रहन तो बाद एक पहाड़िया जदो अपनी मात पूमीच वापस मुड़या तो उन्हों पुछिया गया यह उन्दासों थे हाल किये उथे जमीन के होजिये उथे उन्दे तोर तरी के के होजेने उथे इन्सान रहन देने पहाड़ी आदमी दा जवाब से तो जदो हाजी मुराद ते शमील दा पस्च चगड़ा हो गया तकुझ लोकाने नायब यानी हाजी मुराद नूँ खुश करन ले शमील नू बुरा पला केना शुरू कर देता सक्त एशारे नालोना नू चुप करोने हाजी मुराद ने क्या खबरदार जे होजे माड़े बोल मुहाँ करड़े ओ इनसान ने ते अपने चगड़े असी खुद न बेड़ सकने हाजी मुराद बेशक शमील नू छड़के चला गया फिर वी गुनीब पहाड उते आखरी लड़ाई दे समय अपने नाइब दी बहादरी ते दलेरी नू याद कर देया हुया शमील ने क्या हुनो होजे लोक नहीं रहे ओ इनसान सी अनेक सदियां तो पहाड़ी लोक पहाड़ांच रह रहे हन ते हमेशा योनानों इनसान दी लोड मैसू सुन दी रहे है इनसान दी लोड है इनसान तो बिना किसे तरह भी कामने चल सकता पहाडी आदमी प्रोसा द्वान्द है, इंसान जम्य हां, ते इंसान ही मरांगा पहाडीयां दा इनियम है के जमीन वेच देऊ, कार वेच देऊ, सारी जैदाद गवादेऊ, पर अपने अंदर ले इंसान नू ना वेच जो, ते ना इंग वाओ पहाडिये अपने आपनों यहों सराप दिन दे हन साधे वंश विच ना इनसान होवे ना कोड़ा जदो किसे ना काबल तुछ ते कमीने बंदे दा जिकर हुन दा है ता पहाडिये विच्चे टोक के कहन दे हन ओदे बारे अपने लफज बरबाद ना करो ते जदो किसे आदमी दी पुल, दोश अपराद, तुरुटी, कमजोरी दा जिकर शुरू किता जान दा है ता पहाडिये विच्चे टोक के कहन दे हन ओदे जदो किसे जुर्म नों माफ किता जा सकते जिस पेंड वेच कोई सही बंदोबस्त नहीं हुन दा जेड़ा तांग ते गंदा हुन दा है, जिते लड़ाई चगड़ा हुन दा रहन दा है ते जेड़ा किसे कामदा नहीं हुन दा हुदे बारे पहाड़ी लोग केंदे हन ओथे इंसान ही नहीं जिस पेंड़िच बंदोबस्त सही हुन दा है, ते शान्ती हुन दी है इदियां जड़ां के थे ने, इदिय बारे बहुत सारीयां दंद कतावाने, किसे कहाणियां हन, उनना विच्चों एक में बच पंच सुने सी, तरती उते तरं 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 दे जानवर ते प्रिंदियां दा जनम हो जुक्या सी, ते उनना दे निशान लब दे सन, पर इंसान दे पैरां दे निशान के थे भी नहीं सन, तरं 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 दी आवाजां सुनाई दियां सन, पर सिर्फ इंसान दी आवाज सुनननों नहीं मिल दे सी, इंसान तो बिना तरती, जबान तो बिना मूं, ते दिल तो बगैर छाती वांग, इस तरती उते बड़े शक्ती शाली ते ब पहादर उकाब असमान चुड़ दे रहन दे सन। जिस दिन दा जिकर चल रहा है उस दिन अन्ने जोर नल बरफ पैरी सी जनों प्रित्वी दे सारी पंचियां दे खंब खोई जा रहे हून। तो हवा चुड़ रहे हून। जो खंजर वरगी सी अपने टिकाने वाल मुड़ रहा सी। जानता उकाब उचाई बारे पूल लगया सी ते जा फिर उचाई उदे बारे पूल लगया सी। पर उड़देयां उड़देयां यो कठोर चटान नाल जा टकराया। अवार जाती दे लोकां दा कहना है के पर बत उत्ते होया सी। पर इकटना पामे किते वी क्यों अवापरी होए। चटान ता चटान है। ते उकाब उकाब। एमी तैनी आख्या जान्दा प्रिंदेनू पत्थर मारो प्रिंदा मर जाएगा। तुट गई। पर देल तरक दा रहा। तिखी चोन जोते लोहे वांग मजबूत पंजेजियों देत्यों बने रहा। इसनों अपनी जिंदगी ली संगर्ष करना प्या। खंबा बिना खुराख हासल करना मुश्किल है। खंबा दे बिना दुश्मन नाल जूजना कठे नह ये उकाब हर रोज एक पत्थर तो दूसरे पत्थर हुते, एक चटान तो दूसरी चटान हुते वत तो वद उपर नूँ चड़दा हुया, उत्ते चटान तक पहुंच गया सी। जे सो ते बैगे इन वाले द्वाले परभता हुते नजर मारना चंगा लगदा सी। खंबा तो बिना खुराख हासल करना मुश्किल सी। दुश्मन तो खुद नूँ बुचोना कठिन सी। उचाय उत्ते जाना ते आलना बढ़ोना असान नहीं सी। येना सारी कठिन कंबा दे धौरान उकाब दे पठे बदल गए। ते बारी शकल सूरत भी बदलन लगी। जो दुवालना बढ़ गया तो असल च पहाडी कारी सी। ते खंबा तो बिना उकाब पहाडी आदमी। वो पेरा उत्ते खड़ा हो गया ते टुटे होई खंबा दी था उधियां बाहा निकलाई या। उधि अद्धी चुन जाम जई पर बड़ी नकच बदल गई। ते ब पहाडी आदमी बढ़न तो पहला उकाब नो किनी ज्यादा मुश्कल दा सामना करना प्यासी। ते नो इस चीज दिया है मियत नो समझना चाहिद है। मैंनो नहीं पता के सारा कुझे इस तरह होया है के नहीं। पर एक गल निर्विवाद है के प्रिंदें विचों पहाडी लोका नो उकाबी सब तो ज्यादा प्यार है। नेक ते बहादर आदमी नो उकाब क्या जन्दा है। पतर दा जन्म होंदा है तब पियो ए अलान करदा है के मेरे कार उकाब दा जन्म होया है। ती जो दो छेती छेती ते बड़ी फूर्ती नलकार मुर दिया है ता मांग के जान दे दर्वाजेयां पंगूडेयां थे खंजराओं थे अक्सर पच्ची कारी दे रूप जान किसी होर शकल जो काब दी शकल बढ़ी हुई दिस्दी सी। नदियां ते चटान नाओ परुच्चा उडण वड़े केडे तेरा वन्शो काबा किस थांतों तुँ आया अनेका तेरे पुत पोतरे मातपू मीले मार मिटे दिल ओनांदा खंब ओनांदे साड़े विच्चों हर कोई लाके इस तरती ते आया दोर हनेरे अंबर दे विच्च अनेका तेरे वीर सूर में रण खेतर जो रह गए चम कोना दी अख़दी लेके हां बन रोशनी आये तेही वज़ाए के दागिस्तान दे लोग प्यार ते आसनाल अकाश वाल वेख दे हन उड़के आन ते उड़के जानवले पंचियान वे सित्राई वेख दे हन पहाडी ल आसी. फास सेस्टाग दे हवाई जहाज ग्रोजनी शेर दे खनेज तेल दे टिकाने होते बंबारी कर दे सन, साडे दागिस्तान दियाँ चायां तो अगदातू आन देस्था सी. उनी दिनी का कैशिया दियां सार या रिपब्लिक दे नौजवाना दे नुमाईन दे दूर हवा बाज वालन तीन अमीरोव ने पाशन देता। पर हर वारी जदो मैं अपने सिरुते चीख दे होई काव नूर दे जान्दे वेख दे हां तै विश्वास करतां को दे सीनेच वालन तीन दा दगदा होया देल है। उन दे त्यारी कर रही सी। उन ता जंग नहीं तू दागिस्तान मोड़ा मैं उन्हों आख्या अकाश्ता हैगा। कुछ दिना बाद परावदा अखवार ने उदी फोटो चापी। उदी हेठा लिखिया सी। नभी अमीनता येव ने पैराशूर्ट उचाल मारंदा संसार रिकॉर्ड काइम कीता है। नभी अमीनता येव ने अपना रिकॉर्ड दागिस्तान अर्पन कीता है। कुछ दिन बाद मेरी फिर नभी नल मुलाकात हुई। आओ दागिस्तान चलिए। अकाश इंतजार कर रहा है। मैं अकाश तो बिना नहीं रह सकता। पर जिन्दगी छोटी जई है। एक वार पैराशूट ने दगा दे दता ते साधा नभी जी में टुटे हुए खंबा वाले उकाव वांगे ठा डिक के मर गया। उदो तो हुण तक अनिक का साल बीत गय हैं। पर जदो भी मैं अकाश वेच उकाव दी चीख सुनदां ते ही सोचदां कि उदे सीनेच नभी दा दगदा होया देल है। खुब सूरत रिजेदा भी मैनू याद आ रही है। दागिस्तान दी अस्मान तो उने गुनी परबत उते छाल मारी सी। उदे खिड़की दे हेठां उदो किनने पंदूरा वाज्जे गुन्ज उठे सान। इक वीता जवान कभी यह हो जा नहीं सी। जीने अपनी कभिताओन उस मर्पत ना कीती हो। बुइनना कास्क शेरवेच इट्टां दा एक छोटा जयकार है। उनी दिने किन याओ दे नजराओ दे ते टिकियां रहन दियां सान। खुन्ज गुनेब कुमुक पिंडाच कोड़यों ते जीन कसे गए ताके लमियां गुताओन वाली सीना नू अगवा कर लिया जाए। पर एक लैनिन ग्राद वासी आया ते साड़ी रिजेदा नू हवाई जहास्ट बठाके नाल ले गया। उन्हें हवाच चुड़दे हवाई जहास्तो हाथ हे लाहे लाके हेठा तरती उते रह जानवाले अपने सारी आश्कानवाल विदा कह देती। साड़ी कवियों नू जानदी होयां मूं खोली वेखते रह गये ते बाच उसको बुतरी जे बारे कवितामा रचन लगे। सो गुद दिन भी काले हो गये लेलन ग्राद अग दियां लाटां वेच्चे मैं भी लाटांच किरी होयां तुएं ते अग विचों अकाश नू वेखनी हां पर अकाश विच भी लड़ाई चल दी पए ये मेरे पती सयद अनेका वार दुश्मन दियां खेर लियां सफांता ही होके आए ने उनमें ऐसे इतलाव वालियां तिन चिठियां हासल कर चुकी हैं कि उसी हिद्धी प्रापत कर चुके ने ओ दुश्मन दियां सफांच जाके कम करन वाले डॉक्टर सन मेरे को ओ लोग होंदे रहंदे ने जिना दिया होना ने जाना बचाईया ने रे जेदा दागिस्तान मोडाई अपने दागिस्तान दिया काश्वेच जदो उकाव दी चीख सुन दिया तैही सोच दिया कि उदे सीनेच सयदा सैक दा देले मेरे वीर अखील ची तूता एकदम तर दिनल सबंदत खेती विज्ञान दी संस्था विच विद्या हासल कार रहा सी पर युद्धे समेत वी असमानुई चुनिया हवाबास बन गया सी काड़े सागर्दे उत्ते तू शिही दी पा गया सी उस विड़े तेरी उमर बाईस सा मैंनु वे पता है कि तुसी अपने जनम स्थान दे प्यारे पाड़ी कर्ट उन कदे नी मुड़ोगे पर हर वारी जुदो मेरे उत्ते किते उकाव दी चीख सुनाई दिन दिया तो मैं मन्दा एक खील चीदा दिल है जिड़ा मैंनु अपने प्रानु कुछ कह रहा है दागिस्तान दे अकाश वे चो उकाव उड़े रन दे हन बड़ी गिंती अवना दी पर एहो जए वीर सूर में दी गिंती भी कोई कट नी जिना ने अपनी मात्मों मेली अपनी अज जाना कुर्वान कर देती है हन उकाव दी हर चीख च बहादरी ते दिलेरी दी ललकार हुन दी है हर चीख लड़ाई च कुद्धन लेक सद्धा हुन दी है मैंनों पता है कि एक खुबसूरत किस्सा है मनकरत कहाणी है लोग चौन दे हनके इंजी होए पर एक व्यक्ति नो जड़ा बहुत उचाई तक चड़ गया सी आंदी जाती दे का आदमी ने क्या इंसान बढ़न ली उकाब तक तर्ती उत्ते उत्तरों देनी तो तु भी अप पाड़ान दा तर्ती दा बन दे साधी वाणे प्रादे पासे उडाना शबद बहुत पसंद किता जान दे कोड सुआर सरपटकोडा दोडान दे तासी कयने उड़ियां ओंद 내 गीत जा गाणा उड़ रहे है, साड़े ज्यादा तर गीत गाणे उकाबां बारे ने अनेक वार मेरी एस गाले अलोचना कीती गई है कि अपनी एक कवितामांच मैं अकसर उकाबां दा जिकर करदा पर दूझे पंचियां दे मुकाबले मेनों उकाब ज्यादा चंगे लग देने ता मैं की करां? ओ दूर दूर तक ते उच्ची उडान पर दे हैं जोदो के दूसरे पंची ज्वार बाजरे दे दाने आदे कोडी पाजनट कर दे ते चेक दे रहन दे हैं उकाबले अवाज भी उच्ची ते साफ हैं जोई ठंड शुरू होंदी है दूझे पंची दागिस्तान नलगदारी करके पराए खेतरा मलोड जान दे हैं पर उकाब तक अदे अपनी मात को मीनों नहीं छड़ दे पामे के होजा भी मौसम क्यों नहोगे? गोलियां दी किनी ठार ठापामे के होजे भी दैश्चत पैदा क्यों न करे? उकाबले गरम सेत बख्ष थावां दी होंद नहीं बाकी पंची हर वेले जमीन नल चिपके रहन दे हैं एक छात तो दूजी छात ते तूँए तो एक जिमनी तो दूसरी होते जूड़ दे रहन दे हां किसी छोटे जये दर्रे नुं सढ़े वाले पासे पंचीदा दर्रा केंदे हां? किसी बहुत वड़ी चटान नुं सढ़े वाले पासे उकाब दी चटान क्या जान दा hijo ये स्तर्थी उते जन्म लेनवला हर इंसान, हर आदमी इंसान नहीं हुन्दा, उड़नवला हर प्रिंदा, उकाब नहीं हुन्दा तन्वाद